ग्रामप टेरा में सुजानपू टेरा में डॉक्टरों के पद रिक्त होने के चलते बाहर से आए मरीजों को लंबी कर लाइनों में खड़े होकर इलास करवाने पर मजबूर होना पड़ रहा है इस नागरिक अस्पिताल में तीन जिलों के लोग यहां पर अपने स्वास्ते की जाँच करवाने के लिए आते हैं लेकिन डॉक्टरों के ना होने से मरीजों को समय पर इलास नहीं मिल पा रहा है जिससे उन्हें नीजी स्वास्ते केंद्रों का रुख करना पड़ रहा है ग्यात रहे कि इस नागरिक अस्पिताल में मंडी कांगडा हमिरपुर के लोग यहां स्वास्ते की जाँच करवाने के लिए आते हैं लेकिन डॉक्टर के पड़ रिक्ट चलने के कारण लोगों को समस्या का सामना करना पड़ रहा है हलंकि नागरिक अस्पिताल सुजानपूर में डॉक्टर के छे पड़ रिक्ट सवग्रित हैं लेकिन तीन ही पड़ भरे के हैं जिसते तीनों ही डॉक्टर एक एक शिप्ट में सेवाई दे रहे हैं वहीं अस्पिताल में करीबन 500 तक ओपीडी होती है एक ही डॉक्टर ओपीडी और अपात कालिन सेवाई देख रहा है ओपीडी में बैठे एक डॉक्टर को अपनी कुर्सी छोड़ कर बाड में अमर्जनसी मरीज को देखना पड़ता है जिससे लाइन में खड़े मरीजों को घंटो लाइन में अपनी बारी का इंतिसार करना पड़ रहा है